50 और 60 के दशक को हिंदी सिनेमा का वो दौर कहा जाता था जब एक से बढ़कर एक फिल्में पर्दे पर आई और उस दौर में गुरु दत्त को उनकी क्लासिक फिल्मों के लिए जाना जाता था। गुरु दत्त 9 जुलाई 1925 को जन्मे थे और उन्हें हरफन मौला कहा जाता था। Guru Dutt actor, choreographer, director, writer, producer सब कुछ थे। गुरु दत्त का असली नाम वसंत कुमार शिवशंकर पदुकोण था। गुरु दत्त को बचपन से ही एक्टिंग का शौक था। उन्होंने कोलकाता में पढ़ाई की और रोजी रोटी के लिए एक कंपनी में टेलीफोन ऑपरेटर की नौकरी कर ली, लेकिन दिल नहीं लगा तो पुणे की राह पकड़ ली। कोरियोग्राफी, डायरेक्शन और एक्टिंग के फील्ड में घुसने की शुरुआत कर दी। तो आइए अब उनके करियर से जुड़ी कुछ इंटरेस्टिंग बातें जानते हैं जो शायद आपको नहीं पता है। गुरु दत्त ने 1945 से फिल्म लखा रानी से काम करना शुरू कर दिया। इसके ठीक एक साल बाद फिल्म हम एक हैं में असिस्टेंट डायरेक्टर और कोरियोग्राफर की जिम्मेदारी मिली और फिर 1947 में कंपनी के कॉन्ट्रैक्ट खत्म होते ही देव आनंद ने उनसे वादा किया कि वो जब भी फिल्म बनाएंगे उस फिल्म का डायरेक्शन गुरु दत्त ही करेंगे। आपको बता दें कि कहा जाता है कि गुरु दत्त और देव आनंद पहले से ही काफी अच्छे दोस्त थे। फिर देव आनंद ने अपना वादा निभाया और गुरु दत्त ने फिल्म बाजी बनाई। गुरु दत्त के डायरेक्शन में बनी फिल्म हिट रही। अपने फिल्म हिट होने पर जहां दूसरे फिल्म मेकर लग्जरी सामान खरीदते थे, वहां गुरु दत्त ने सीलिंग फैन खरीदा। इसके बाद गुरु दत्त रुके नहीं। मिस्टर एंड मिसेस 55, प्यासा, कागज के फूल, चौदहवीं का चांद जैसी शानदार फिल्में बनाई और उनकी फिल्म साहिब बीवी और गुलाम की सफलता के बाद तो गुरु दत्त ने इतिहास रच दिया। ये थी उनकी करियर से जुड़ी बातें। अब आइए जानते हैं उनके पर्सनल लाइफ के बारे में। दरअसल फिल्म बाजी के दौरान गुरु दत्त की मुलाकात गीता से हुई थी। उस समय गीता रॉय एक सिंगर के तौर पर काफी मशहूर थी। मुलाकातों के बाद दोनों में प्यार हो गया और 1953 में दोनों ने शादी कर ली। दोनों की शादीशुदा लाइफ अच्छी चल रही थी, लेकिन इसी दौरान वहीदा रहमान की वजह से दोनों के बीच दरारें आनी शुरू हो गई। 1956 में बन रही फिल्म सीआईडी के लिए एक नए चेहरे की तलाश थी, जिसके लिए वहीदा रहमान को चुना गया था। अगले ही साल गुरु दत्त ने फिल्म प्यासा बनाई, जिसमें उन्होंने वहीदा रहमान के साथ लीड रोल प्ले किया और दोनों की नजदीकियां बढ़ने लगी। फिर कुछ समय बाद गुरु दत्त को वहीदा के नाम से एक लेटर मिला, जिसमें उनसे मुलाकात के लिए कहा गया था। गुरु दत्त को इस पर शक हुआ, वो घर पहुंचे और दोनों के बीच जबरदस्त झगड़ा हुआ। यहाँ से गुरु दत्त और गीता के बीच दूरियां बढ़ती गई और गुरु दत्त शराब की लत में डूबते चले गए और उनकी तबीयत भी खराब रहने लगी थी। और एक दिन ग्लास में पीस कर नींद की गोलियां खाकर गुरु दत्त ने जान दे 10 अक्टूबर 1946 को दुनिया को अलविदा कह दिया। गुरु दत्त को आज भी याद किया जाता है और उनकी बनाई हुई बेहतरीन और क्लासिक फिल्मों को आज भी सराहा जाता है। उम्मीद है आपको हमारी ये स्टोरी पसंद आई हो। फिल्मी दुनिया के अनोखे और अनकहे किस्से जानने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहिए।